Hello everybody, मैं हूं डॉक्टर निकिता और आज मेरे साथ है बहुत ही प्रख्यात famous orthopaedic surgeon doctor Prathmesh Jain sir, जिनसे हम बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम नी स्टिफनेस यानी जो घुटना जो जाम हो जाता है उसके बारे में हम कुछ सवाल करेंगे। तो आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिए क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो मेरा सवाल सर से ये है कि सर प्लीज हमें थोड़ा सा एलाबरेट करके बताइए कि नी स्टिफनेस क्या होता है।
देखिए, घुटना जो है उसका नॉर्मल मूवमेंट आप 0 डिग्री माने यहाँ तक और फिर उसका वो पूरा मुड़ना चाहिए, तो करीबन 150 से 160 डिग्री का नॉर्मल मूवमेंट घुटने का होना चाहिए।
जी।
मतलब घुटना पूरा सीधा भी होना चाहिए और पूरा बैंड भी होना चाहिए।
जी।
अगर किसी मरीज में किसी भी कारण से यह मूवमेंट नहीं आ पा रहा है, मतलब या तो घुटना पूरा सीधा नहीं हो पा रहा है या घुटना पूरा मुड़ नहीं पा रहा है, तो इसको हम नी स्टिफनेस या तो घुटना जाम होना कहते हैं।
जी। तो सर इसके क्या क्या रीजंस हो सकते हैं?
ये घुटना जाम होना एक बहुत ही आम तकलीफ है, ये कई कारणों की वजह से हो सकता है। जो हम अपनी प्रैक्टिस में देखते हैं उससे में सबसे कॉमन चीज होती है कि प्रायर सर्जरी। अगर किसी मरीज की कोई पहले सर्जरी हुई है तो उसके कारण से स्टिफनेस होना बहुत आम है। अगर आपकी कोई फ्रैक्चर की सर्जरी हुई है, अगर आपके फीमर की हड्डी टूट गई है उसके कारण से सर्जरी हुई है, या कोई भी घुटने की किसी भी तरह की सर्जरी हुई है, घुटने की जो पटेला की हड्डी होती है उसकी सर्जरी हुई है, या कोई भी और हड्डी टूट गई है उसकी सर्जरी हुई है, या किसी भी तरह की सर्जरी हुई है, तो उस केस में हो सकता है। कोई इंजरी, कोई चोट लगा है आपको घुटने में तो उसके कारण हो सकता है। घुटने में अगर आपको संधिवात की तकलीफ है, घुटने में जो जिसको बोलते हैं कि आर्थराइटिस की तकलीफ है, तो उसके कारण भी हो सकता है। और कई बार जो हमने देखा है कि साधारण घिसारे में भी स्टिफनेस देखने को मिलती है। इसके अलावा कई बार मैकेनिकल ब्लॉक्स आ सकते हैं आपके घुटने में, जो घुटने को सीधा होने से और मोड़ने से रोक सकते हैं।
तो सर इसको हम कॉम्प्लिकेशन का नाम दे सकते हैं, पोस्ट ऑप कॉम्प्लिकेशन?
हाँ, इसको कॉम्प्लिकेशन कह सकते हैं, परंतु आमतौर पर ये देखने में आया कि बहुत अच्छी तरह से अगर सर्जरी हुई है और आपका फिक्सेशन फ्रैक्चर का बहुत अच्छा है तो उसके बावजूद भी स्टिफनेस आ सकती है।
Okay
तो कई बार ऐसा होता है कि सर्जिकल कॉम्प्लिकेशन नहीं होते, पेशेंट के जो आपके जो स्नायु तंत्र होते हैं वो इतने टाइट हो जाते हैं कि उसके कारण से स्टिफनेस हो जाती है।
सर इसके साथ साथ और क्या क्या दिक्कतें आती है? घुटना जैसे स्टिफ हो गया, जैसे पेन होता है या मांसपेशियां कमजोर पड़ जाती हैं, ऐसा कुछ साथ में क्या एसोसिएटेड होता है?
हाँ, तो घुटना अगर आप मोड़ने की कोशिश करें और घुटना मुड़ नहीं रहा है तो इसमें कई बार मरीज को पेन हो सकता है, तो इसको हम पेनफुल नी स्टिफनेस कहते हैं। ऐसे सिनेरियो में आपका जो घुटना है वो एकदम जो है जब आप जाम हो जाता है और इन्फ्लेम हो जाता है और जब आप उसको मोड़ने की कोशिश करते हैं तो उसमें दर्द आने लग जाता है। तो इसके कारण से न सिर्फ वो घुटना जाम होता है, परंतु उसमें जब आप मोड़ने की कोशिश करते हैं, उसको चलने की कोशिश करते हैं, तो उसमें उसके साथ दर्द भी आ सकता है।
जी सर इसको जैसे पेशेंट को घुटना जाम हो गया तो आपके पास आए तो आप उसके लिए क्या इन्वेस्टिगेशंस करवाते हैं?
देखिए, अगर घुटना जाम है तो सबसे पहले हमें उसका एक एक्सरे करना जरूरी है।
जी।
एक्सरे में हमें एक बेसिक चीज का पता पड़ जाता है, एक अलाइनमेंट का पता पड़ जाता है। अगर उसकी पुरानी कोई सर्जरी हुई है तो उसमें कुछ नेल डला हुआ है, प्लेट डला हुआ है, कुछ स्क्रू डले हुए हैं, उसके बारे में हमको जानकारी मिल जाती है।
कई बार अगर कोई किसी तरह की प्लेटिंग या कोई सर्जरी नहीं हुई है तो फिर ऐसे सर्कमस्टांसेस में MRI भी एक अच्छा इन्वेस्टिगेशन जो उसमें किया जा सकता है, जिससे हमको अंदर की जो तकलीफ है उसके बारे में पता लग सकता है.
जी
तो हम एक्सरे से शुरू करते हैं और कई बार जब अगर कोई प्लेट वगैरह नहीं है या कोई फॉरेन इम्प्लांट नहीं है तो फिर MRI की जरूरत भी पड़ सकती है.
जी जी। तो सर इसका मतलब फिर आप ट्रीटमेंट कैसे करेंगे?
देखिए, अगर घुटना जाम है स्पेसिफिकली दोनों तरह से, जैसे मैं बता रहा हूँ कि अगर किसी पेशेंट का घुटना मुड़ा हुआ है और सीधा नहीं हो रहा है, या घुटना सीधा है और मुड़ नहीं रहा है, ये दोनों ही सर्कमस्टांसेस में जो ट्रीटमेंट है उसमें जो सबसे अच्छी लेटेस्ट पद्धति आजकल हमारे पास है वो है आर्थ्रोस्कोपिक आर्थ्रोलाइसिस की सर्जरी.
हाँ जी, ओके
इसमें हम लोग दूरबीन की मदद से घुटने के अंदर जो रेशे बन जाते हैं, जो घुटने को सीधे होने से या मुड़ने से रोकते हैं, उन रेशों को हम दूरबीन के माध्यम से, उसमें हमारे पास एक स्पेशलाइज्ड डिवाइस होता है जिसको हम रेडियो फ्रीक्वेंसी डिवाइस बोलते हैं और एक मोटराइज्ड शेवर सिस्टम बोलते हैं, उसके माध्यम से वो अंदर के रेशों को हम निकाल देते हैं. तो घुटने के अंदर जो रेशे बन जाते हैं जिसके कारण से घुटने का मूवमेंट जाम हो जाता है, उन रेशों को दूरबीन के माध्यम से हटाया जा सकता है. और ये जो दूरबीन की सर्जरी होती है इसमें फायदा ये होता है कि इसमें क्योंकि हम ऊपर की तरफ चमड़ी में कोई चीरफाड़ नहीं करते हैं तो इसकी रिकवरी बहुत स्मूथ होती है और ऑपरेशन के बाद जो होने वाला दर्द है वो भी काफी कम रहता है. तो आर्थ्रोस्कोपिक आर्थ्रोलाइसिस अधिकांश मरीजों में इस जो तकलीफ है इसका बेस्ट सॉल्यूशन रहता है.
जी। तो सर जैसे पेशेंट को जैसे कॉमनली ये पोस्ट ऑपरेटिव पेशेंट्स को ज़्यादा होता है, तो जब आप वापस से ये सर्जरी या ये ऑपरेशन करते हैं तो उसमें कुछ दिक्कत आती है इस तरह से?
हाँ बिल्कुल, क्योंकि कभी भी जब भी कोई एक सर्जरी हुई रहती है आपके घुटने के, तो घुटने में अंदर काफी जो है वो फाइब्रोसिस हुआ रहता है. तो अंदर जो है घुटने के अंदर नए नए फाइबर्स जिसको बोलते हैं फाइब्रोसिस बन जाता है.
जी
तो वह जो फाइब्रोसिस होता है वह हमारे जो इंस्ट्रूमेंटेशन है उसके बीच में आता है. तो टेक्निकली ये एक सर्जरी थोड़ी सी डिफिकल्ट सर्जरी होती है, इसमें कई बार इंस्ट्रूमेंट ब्रेकेज का भी खतरा रहता है और आपको कई बार बहुत ही सहूलियत से, बहुत धीरे धीरे, बहुत आराम से वो जो रेशे बन गए, जो फाइब्रोसिस हो गया, उसको हमारे स्पेशल इंस्ट्रूमेंट्स की मदद से निकालना रहता है.
जी
तो ये एक स्पेशलाइज सर्जरी है, इसको हम पूरी सावधानी से और पूरी क्या बोलते हैं उसको डेडिकेशन से एक एक जो रेशा होता है उसको हमको निकालना पड़ता है.
जी
तो ये थोड़ा सा हमको ध्यान में रख के सर्जरी करनी पड़ती है.
जी। सर जैसे सर्जरी हो गई तो उसके बाद पेशेंट कब स्टैंडिंग या वेट बेयर कर सकता है?
देखिए, दूसरे दिन से अगर आपकी सर्जरी आर्थ्रोस्कोपिक आर्थ्रोलाइसिस की सर्जरी हुई है तो दूसरे दिन से हम मरीज को खड़ा कर सकते हैं, दूसरे दिन से चला सकते हैं, सब कुछ काम कर सकता है. ठीक दूसरे ही दिन से उसकी फिजियोथेरेपी करना जरूरी है, क्योंकि इसमें क्या है, री स्टिफनेस का रिस्क रहता है. क्योंकि अगर आपका एक बार स्टिफ हो गया घुटना, उसको हमने रिलीज कर दिया, मूवमेंट हमने ऑन टेबल हमने ये देखा कि हम काफी अच्छा मूवमेंट ले आ पाते हैं, और उसके बाद वापस जाम ना हो जाए, वापस स्टिफनेस नहीं आ जाए घुटना, तो उसके लिए हम जो है इस तरह की सर्जरी जिसको आर्थ्रोस्कोपिक आर्थ्रोलाइसिस है, उसके बाद फिजियोथेरेपी प्रोटोकॉल में डालते हैं.
जी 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 जी।
तो करीबन आपको 1 से 1.5 महीने की अच्छी फिजियोथेरेपी उसके बाद करनी पड़ती है, जिससे ये जो रिकरेंस है, मतलब वापस घुटना जो जाम होने की, उसका जो चांसेस है वो नहीं रहे.
हाँ जी।
Sir, जैसे ये सर्जरी हो गई और उसका रिहैबिलिटेशन भी हो गया पेशेंट का अच्छे से, तो क्या वो स्पोर्ट्स वापस खेल सकते हैं?
जी बिल्कुल, अगर एक बार आपका जो है स्टिफनेस वो निकल गया है, मूवमेंट रीगेन हो गया है, तो डेफिनेटली हमारे काफी मरीज जो होते हैं वो स्पोर्ट्स वगैरह में जा पाते हैं। अब डिपेंड करता है कि कई मरीज ऐसे होते हैं जिनको स्टिफनेस इतनी ज्यादा होती है कि घुटना बिल्कुल भी नहीं मुड़ रहा है, जीरो, बिल्कुल जीरो मूवमेंट है, तो उसका हम जब इस तरह का सर्जरी करते हैं, कुछ एक मरीजों में हमको थोड़ा मिनी ओपन इंसिजन देके भी सर्जरी करनी पड़ती है, और उन मरीजों में ऐसा हो सकता है कि फुल 180 डिग्री मूवमेंट नहीं आके करीबन 90 या 100 डिग्री मूवमेंट आए, तो उसके बावजूद भी वो अपना नॉर्मल काम तो सब कर ही पाएंगे, पर स्पोर्ट्स वगैरह खेलना फिर उनके लिए कुछ कुछ केसेस में मुश्किल हो सकता है।
जी
पर अधिकांश मरीज जो है वो अपना सारा काम कर पाएंगे, इंक्लूडिंग स्पोर्ट्स।
जी। और सर, जैसे कॉमनली लोग पूछते हैं कि हम ड्राइविंग कब से कर सकते हैं या टू व्हीलर कब से चलाना है, वो सब कैसे लोग?
यूजुअली 2 से 3 हफ्ते में अगर आपका मूवमेंट अच्छे से आ गया और आपके घुटने में बहुत सूजन नहीं है तो आप ड्राइविंग वगैरह कर सकते हो, उसमें कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए।
जी। क्या सर ये कंडीशन जो है नी जाम हो जाने की, वो किसी मेडिकल कंडीशन से लिंक्ड है, जैसे डायबिटीज वालों को ज़्यादा प्रोन है या थायराइड?
जी हाँ, बिल्कुल, बहुत बहुत अच्छा प्रश्न है। जिन मरीजों को डायबिटीज़ है और शुगर लेवल ज़्यादा है, जिन मरीजों को थायराइड की तकलीफ है, कोलेस्ट्रॉल की तकलीफ है, उन मरीजों में ऐसा होने की संभावना ज़्यादा रहती है।
जी।
और ख़ासतौर पे घुटने का जो मैं बता रहा हूँ आपको, इसमें सर्जरी हुई है आपकी, तो इन्फेक्शन अगर आपको हुआ है पहले, तो अगर आपको इन्फेक्शन हुआ है तो भी ये स्टिफनेस का चांस ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये सारी चीज़ों का अपने को ध्यान रखना पड़ता है।
और सर जेंडर इश्यूज, मतलब मेल फीमेल में कुछ ऐसा कि मेल में ज़्यादा फीमेल में?
अधिकांशतः यह प्रॉब्लम जो ऐसी होती है, या क्योंकि मैंने बताया कि किसी तरह की इंजरी या ऑपरेशन के बाद होती है, तो यूजुअली हमको मेल फीमेल दोनों में ही देखने को मिलता है।
सर आपसे एक बात जाननी थी कि जैसे ऑपरेशन हुआ है पेशेंट का, तो हम इस चीज़ से बच कैसे सकते हैं? Is there any prevention क्या?
यस, देखिए, अगर आप अच्छे से फिजियोथेरेपी कर रहे हैं, अच्छे से एक्सरसाइज कर रहे हैं, तो ये प्रॉब्लम आप बच सकते हैं। आपको ऑपरेशन अगर आपका हुआ है, कोई इंजरी हुई है, तो आपको उसके बाद एक सही समय पर कसरत शुरू कर देनी है।
जी
तो जब भी आप जिस भी डॉक्टर का ट्रीटमेंट ले रहे हैं प्राइमरी इंजरी के लिए, फ्रैक्चर के लिए, या भी आपकी कोई भी सर्जरी हुई है, तो अपने डॉक्टर से लगातार टच में रहें, अपने फिजियोथेरेपी से टच में रहें और एक सही समय पर फिजियोथेरेपी स्टार्ट करें। फिजियोथेरेपी करने में डिले नहीं करें, नंबर 1।
जी
नंबर 2, जब भी आप फिजियोथेरेपी स्टार्ट करते हैं तो उस फिजियोथेरेपी को पूरी लगन से करें। नंबर 3, फिजियोथेरेपिस्ट आपके लिए गाइड की तरह होंगे, परंतु आपको खुद से भी फिजियोथेरेपी करने की कोशिश करनी है। तो एक्टिव फिजियोथेरेपी उतनी महत्वपूर्ण है जितनी आप फिजियोथेरेपिस्ट के साथ फिजियोथेरेपी कर रहे हैं। और अगर मान लो आपको ऐसा लगता है कि मूवमेंट नहीं आ पा रहा है, आप जो है घुटना नहीं मोड़ पा रहे हो, या जितना आपकी मूवमेंट जितना क्विक आना चाहिए उतना नहीं आ रहा है, तो डेफिनेटली अपने डॉक्टर से शीघ्र से संपर्क करें, क्योंकि अगर आप डिले होंगे, अगर आप लेट होंगे, तो इसमें फिर जो सर्जरी का या आर्थ्रोस्कोपिक आर्थ्रोलाइसिस जो मैं बता रहा हूँ उसका संभावना ज्यादा होगी। अगर आप जल्दी पहुंचते हैं तो डॉक्टर्स कुछ ना कुछ वो करके आपके जो है इस सर्जरी को प्रिवेंट कर सकते हैं।
जी।
तो डिले नहीं करें।
So thank you so much sir, आपने इतना वैल्यूएबल हमें इंफॉर्मेशन दी है। और व्यूअर्स, आपको कोई भी क्वेरी हो या क्वेश्चंस हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। हम एक स्पेशल अलग वीडियो बनाएंगे जिसमें हम ये सारे क्वेश्चंस को आंसर करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा, और जिन लोगों को ये प्रॉब्लम है और अगर हम तक पहुंच नहीं पा रहे तो आप उनसे शेयर ज़रूर करिए, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you and take care.
Thank you.